Hello everyone, welcome back to my YouTube channel VIP Topper Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है सच्चा धर्म, इस पर निबंध। यह निबंध लेखन का वीडियो जो है बहुत ही रिकमेंडेड है, बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया और एक कमेंट तो बिल्कुल अभी मुझे जस्ट टू आवर्स एगो ही आया है, तो इस वजह से मुझे लगा बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए मैंने तुरंत इसका वीडियो बनाया है। तुरंत अवेलेबल कराने के लिए मैं लिख नहीं पाई, इसके आपको फ़ोटोज़ जो आपको दिख रहे हैं स्क्रीन में इस तरीके से स्लाइड चलेंगी तो आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सच्चा धर्म, फर्स्ट है प्रस्तावना, सेकंड है सच्चे धर्म की परिभाषा, थर्ड है धर्म की महत्ता, फोर्थ है धर्म और विज्ञान, फिफ्थ है धर्म और साइकोलॉजी, और लास्ट में हम देखेंगे कि उपसंहार। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं प्रस्तावना से। प्रस्तावना प्रस्तावना में हम लिखेंगे कि धर्म को एक जोड़ तोड़ करने वाला शब्द कहा जाता है, जिसका उपयोग आम जनता, विभिन्न समुदायों, समूहों और राजनीतिक दलों द्वारा अपने उपयोग में किया जाता है। लोगों को एकजुट करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला यह शब्द आमतौर पर उनके बीच मतभेद की रेखा भी पैदा करता है। धर्म का पालन शांति से रहने का दूसरा नाम है, लेकिन क्या लोग भी उसी रास्ते पर चल रहे हैं? क्या उनका धर्म उन्हें खुशहाल और सौहार्दपूर्ण मार्ग पर चलना सिखा रहा है या नहीं? यह सच्चाई नहीं है। धर्म जो है सिर्फ राजनीतिक दलों का एक उपकरण बन गया है, जो लोगों को अपने भीतर के बजाय बाहर विश्वास, मूल्यों और शांति की तलाश करने के लिए मजबूर करता है। ठीक है, तो ये हो गई हमारी प्रस्तावना। अब हम देखेंगे धर्म की परिभाषा। तो सच्चे धर्म की परिभाषा है, धर्म आंतरिक आत्मसंतुष्टि की भावना को बढ़ावा देता है। सभी धर्म अपनी भाषाओं में समान मान्यताओं का प्रचार करते हैं। शब्द अलग-अलग हैं किंतु संदेश एक ही होता है। सच्चा धर्म शांति को बढ़ावा देता है और दूसरों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। सच्चे धर्म का पालन करने की दिशा में पहला कदम स्वयं के साथ शांति स्थापित करना है। जब कोई व्यक्ति स्वयं के साथ शांति बनाता है तो वह बाहरी दुनिया के साथ शांति बनाने की स्थिति में होता है। वह अच्छे उद्देश्य के लिए खुद को समर्पित करने के लिए तैयार है। यह धर्म के प्रति सच्चा समर्पण है। तो ये हो गई सच्चे धर्म की परिभाषा। अब हम देखते हैं धर्म की महत्ता। तो प्रत्येक धर्म, चाहे वह यहूदी हो, ईसाई हो, हिंदू हो, बौद्ध हो, इस्लाम हो, कुछ नैतिक मूल्यों की आवश्यकता पर जोर देता है जो आपके जीवन को संतुलित कर सकते हैं और आपको धार्मिकता के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित कर सकते हैं और अपने अनुयायियों को गलत काम करने से रोकते हैं। यह है धर्म की महत्ता। हम धर्म से क्या-क्या सीखते हैं, धर्म हमें क्या-क्या सिखलाता है, यही उसकी महत्ता कहलाती है। वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं।
इसके बाद हम देखेंगे वसुधैव कुटुम्बकम की सीख। सच्चा धर्म संपूर्ण विश्व को एक ही इकाई मानता है। धर्म के नाम पर किसी की हत्या नहीं की जाती। यह मानव जाति का कल्याण करता है, न कि उनके विनाश का कारण बनता है। सत्य को बस एक संकीर्ण और झूठे मुखौटे में ढाल दिया जाता है, जहाँ इसे धर्म की संज्ञा दी जाती है। यह चर्चों का अंधापन या हिंदुओं और मुसलमानों की एक दूसरे के प्रति नफरत है। यह सच्चे ज्ञान का नाम है, जहाँ लोग जानते हैं कि वे जानवर नहीं हैं, जानवर एक दूसरे को खाते हैं, मनुष्य नहीं। तो इस तरीके से वसुधैव कुटुम्बकम की सीख देता है हमें सच्चा धर्म। ठीक है, अब देखते हैं धर्म जो है आत्म महत्व को कैसे बढ़ाता है। तो धर्म व्यक्ति के आत्म महत्व को बढ़ाता है, स्वयं को अनंत अनुपात तक विस्तारित करता है। मनुष्य स्वयं को अनंत के साथ जोड़ लेता है और आनंदित महसूस करता है। जब हम पूजा पाठ करते हैं, जब हम धर्म से जुड़ते हैं तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है। धार्मिक विश्वास द्वारा प्रदान की गई आत्म चापलूसी से समाज को भी लाभ होता है और मनुष्य अपनी इच्छा शक्ति के प्रति जागरूक हो जाता है। जब भी हम धर्म से जुड़ते हैं तो हमारा जो आत्म महत्व है, हमारा खुद का महत्व है, यह बढ़ जाता है, हमें आनंद की प्राप्ति होती है। ठीक है, अब देखते हैं धर्म किसी भी समस्या की व्याख्या और निदान करता है। तो आपके दुख के कारणों और आपके जीवन के उद्देश्य को समझने के लिए किसी व्यक्ति के पास धार्मिक ज्ञान होना बहुत महत्वपूर्ण है। मनुष्य केवल ज्ञान के आधार पर ही नहीं जीता है, वह एक भावनात्मक प्राणी है। हम अपने शैक्षणिक क्षेत्रों की तुलना में अपने नैतिक व्यवहार से अधिक खुले तौर पर जुड़े हुए हैं। धर्म जो है मनुष्य के कष्टों और निराशा के समय उसकी भावनाओं की सेवा करता है। जब हम अपने जीवन में कष्टों को लेकर भ्रमित हो जाते हैं और नहीं जानते हैं कौन सा रास्ता चुने, तब धर्म के द्वारा हम ईश्वर पर आस्था रख सकते हैं और धर्म ही यह विश्वास दिलाता है कि कोई अदृश्य शक्ति रहस्यमय तरीके से उसके नुकसान को भी सार्थक बनाती है और कष्टों को भी सार्थक बनाती है और दुखों के पीछे के कारण प्रकट करती है। तो इस तरीके से धर्म जो है हमारी समस्याओं का निदान करता है, यही है सच्चा धर्म। ठीक है, इसके बाद है धर्म सामाजिक नियंत्रण रखता है। किसी समुदाय का सामाजिक व्यवहार काफ़ी हद तक उनके धर्म पर निर्भर करता है। धर्म मनुष्य के सामाजिक व्यवहार का मुख्य स्रोत या ब्लॉक है। एक व्यक्ति अपने पूर्वजों या पूर्ववर्तियों से सबसे अधिक सीखता है और धर्म मनुष्य की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से संबंधित है। धर्म जीवन के लिए एक आदर्श प्रदान करता है, जिसका अनुसरण करके एक व्यक्ति एक स्वस्थ और समृद्ध जीवन जी सकता है, जो उसके परिवार और समुदाय के लिए भी सक्षम होगा। ठीक है, तो ये जो है धर्म जो है हमारे समाज का, हमारे सामाजिक कर्तव्यों का इनका नियंत्रण करता है। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे कि धर्म और विज्ञान क्या है। तो विज्ञान जो है यह जांच करता है, धर्म जो है व्याख्या करता है। विज्ञान मनुष्य को ज्ञान देता है जो शक्ति है, धर्म जो है मनुष्य को बुद्धि देता है जो कि नियंत्रण है। यह किसने कहा है? मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने कहा है। धर्म के बिना विज्ञान लंगड़ा है और विज्ञान के बिना धर्म अंधा है। यह किसने कहा है? तो यह अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा है। मतलब कि धर्म और विज्ञान जो है एक दूसरे के पूरक हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं उपसंहार। तो सच्चे धर्म का कभी भी दुरुपयोग नहीं किया जा सकता है। धर्म के नाम पर किए गए कार्य गलत हो सकते हैं, लेकिन सच्चा धर्म अलग होता है। यह मनुष्य को शक्तिशाली ईश्वर की एक रचना के रूप में देखता है। जब लोगों को सत्य का अनुभव होगा तो वे धर्म का पालन करेंगे। दिखावे से भरी जिंदगी उन्हें विनाश के रास्ते पर ले जाएगी। इससे दुख और आपदा आएगी जो उन सभी देशों में स्पष्ट रूप से दिखाई देती है जहां लोग धर्म के नाम पर लड़ रहे हैं।
तो इस तरीके से।
सच्चा धर्म जो है यह इसका कभी भी हमें दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। यह हमें मनुष्य को शक्ति प्रदान करता है, ईश्वर में विश्वास प्रदान करता है। धर्म यह है। तो अपने धर्म का सदुपयोग करें, ना ही किसी प्रकार की धार्मिक हिंसा करें और ना ही करने दें। तो इस तरीके से हमारा ये वीडियो कंप्लीट होता है। मुझे जिस तरीके से आपके कमेंट यूज़फुल लगते हैं उसी तरीके से आपको मेरा वीडियो भी यूज़फुल लगना चाहिए। तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल में अपना सपोर्ट बना कर रखें। Thanks for watching.